Morning students, welcome F S inter college online classes में। आज इंग्लिश का जो इंग्लिश ग्रामर है उसका जो टॉपिक है Present Indefinite Tense, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार Present Indefinite Tense के जो सेंटेंसेस होते हैं उनकी किस प्रकार हम ट्रांसलेट करते हैं। तो सर्वप्रथम प्रेजेंट इंडेफिनिट जो tens होता है उसके जो हिंदी वाक्य होते हैं उनकी पहचान क्या होती है। तो पहचान पॉइंट नंबर वन, पहचान में क्या है कि जो हिंदी वाक्य होते हैं उनके अंत में ता है, ती है, ते हैं, ते ता हूँ आदि शब्द होते हैं होते हैं। सेकंड पहचान है इसमें कार्य का वर्तमान समय में वर्तमान समय में होना पाया जाता है। इसमें कार्य का वर्तमान समय में होना पाया जाता है। थर्ड पहचान क्या निकलती है इसमें कि इसमें सामान सत्य सामान सत्य स्वभाव तथा आदत भी प्रकट होती है। ये तीन पॉइंट थे Present Indefinite Tense की पहचान, यानी उसके जो हिंदी वाक्य होंगे उनके सेंस के अनुसार जो हम पहचान लेंगे कि जो, जो सेंटेंस हैं वो Present Indefinite Tense के हैं। अब नेक्स्ट बात आती है कि हमारी प्रेजेंट इंडेफिनिट जो tens होता है उसके सेंटेंसेस कितने प्रकार से हम बनाते हैं। तो उनको हम चार प्रकार से बनाते हैं। सर्वप्रथम आएगा फर्स्ट नंबर पर अफर्मेटिव सेंटेंसेस। अफर्मेटिव सेंटेंसेस जो होते हैं वो साधारण वाक्य होते हैं। अब जो अफर्मेटिव सेंटेंसेस होते हैं उनको ट्रांसलेट करेंगे तो उसके रूल्स क्या होते हैं, उनके क्या नियम हैं, उनको कैसे ट्रांसलेट करेंगे हम इंग्लिश में। तो rule number one, he, she, it, name तथा तथा सिंगुलर सब्जेक्ट में और भी आते हैं हमारे, जैसे द डॉग है, द सन है, यानी ईटीसी आदि जो वर्ड होते हैं वो भी हमारे सिंगुलर सब्जेक्ट में आते हैं। अब इनके साथ क्या करते हैं हम, जो मेन वर्ब होती है यानी मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में, फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगाते हैं। तो ये रूल नंबर हमारा फर्स्ट हो गया। ही सी इट नेम तथा सिंगुलर सब्जेक्ट जैसे द डॉग है, द सन है, ईटीसी यानी आदि के साथ मेन वर्ब की जो फर्स्ट फॉर्म में एस या एस लगाते हैं। अब रूल नंबर हमारा सेकंड हुआ आई वी यू दे आदि आदि प्लूरल सब्जेक्टों के साथ के साथ मेन वर्ब की मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। ये रूल सेकंड था हमारा। अब इसको हम जब आगे ट्रांसलेट करेंगे तो उसका एक छोटा सा स्ट्रक्चर ले रहे हैं जिसके आधार पर जो है ट्रांसलेट जो है बहुत ही इजी हो जाती है। वो स्ट्रक्चर है हमारा सब्जेक्ट वर्ब फर्स्ट या वर्ब फर्स्ट में एस या ई एस, ऑब्जेक्ट और अदर वर्ड। ये स्ट्रक्चर है। तो इसके बेस पर जो है हम जो हिंदी वाक्य होंगे उनकी हम ट्रांसलेट करेंगे। अब एग्जाम्पल में जैसे हम यहाँ पर शो कर रहे हैं, वह स्कूल जाता है, ये हमारा हिंदी वाक्य हुआ, वह स्कूल जाता है। अब यहाँ पर सब्जेक्ट के स्थान पे है वह। अब यहाँ हिंदी वाक्य सेंस से हमें प्रतीत हो रहा है कि यहाँ पर जो है मस्कुलिन जेंडर का सेंस लेकर रहा है कि वह स्कूल जाता है, तो यहाँ पर हम ही का यूज़ करेंगे। अब मेन वर्ब है जाना, तो यहाँ पर गो आएगा मेन वर्ब। अब मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, अब यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट है तो यहाँ पर हम ई एस जोड़ देंगे। अब जाने का भाव हो रहा है तो यहाँ पर टू प्रीपोजिशन का यूज होगा और कहाँ जा रहे हैं, स्कूल। तो इस प्रकार से इस सेंटेंस की हमने जो है ट्रांसलेट कर ली। सेकंड एग्जाम्पल है, वे अपनी पुस्तकें पढ़ते हैं। यहाँ पर सब्जेक्ट प्लूरल में पहुँच गया, यानी वे, तो वे के लिए हम दे का यूज़ करते हैं। अब प्लूरल जब सब्जेक्ट बन गया तो प्लूरल के साथ केवल हम मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही यूज़ करेंगे, यानी कि रीड। रीड पढ़ते हैं अपनी पुस्तकें, तो यहाँ पर अपनी है जो पॉसेसिव केस है तो दे के साथ हम देयर का यूज़ करेंगे। अब यहाँ पुस्तकें तो बुक है, बुक मान होता है एक पुस्तक। अब यहाँ बहुत से लोग हैं कि प्लूरल सब्जेक्ट है तो वे अपनी अपनी पुस्तकें पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर बुक्स हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये दो एग्जाम्पल थे हमारे। वह स्कूल जाता है तो ही गोज टू स्कूल, वे अपनी पुस्तकें पढ़ते हैं तो दे रीड देयर बुक्स. अब इसमें डाउट आपको रहा होगा कि इसमें जो है हमने ई एस लगाया और यहाँ पर ई एस नहीं लगाया। तो जब सिंगुलर सब्जेक्ट होते हैं, ही सी it name या द डॉग है, द एलिफेंट है, तो उनके साथ में हम क्या करते हैं, जो मेन वर्ब होती है उसके अंत में एस ई एस जोड़ते हैं। और जो प्लूरल सब्जेक्ट होते हैं, आई है, बी है, यू है, दे है या बॉयज़ हैं, गर्ल्स हैं, तो इनके साथ हम केवल मेन वर्ब की फर्स्ट ही फॉर्म लगाते हैं। अब यहाँ पर एक मैं आपको पॉइंट शो कर रहा हूँ नोट्स में, यानी जिन वर्बों के अंत में, जिन वर्बों के अंत में जिन वर्बों के अंत में एस, सी एच या डबल एस या एस एच या ओ हो तो उनमें तो उनमें ई एस जोड़ते हैं। शेष शेष वर्बों के साथ के साथ केवल शेष शेष वर्बों के साथ एस लगाते हैं। ये जो हमारा नोट पॉइंट है ये केवल सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ ही है। Okay, next day, thank you. तो प्रिय बच्चों, आज जो मैंने आपको टॉपिक बनाया है Present Indefinite Tense, इसका अफर्मेटिव जो पार्ट था वो कंप्लीट हो गया। इसको आप जो है अपनी जो फेयर कॉपी होती है उसमें आप इसको नोट कर लें और इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो नेक्स्ट डे आपको कराऊंगा। Reading for, thank you.